और कुछ भी नहीं है, एग्जाम्पल भी मैं अपने ही लिखूंगा, कोई किताब कोई रजिस्टर नहीं। अभी चैट भी फिलहाल के लिए मैं थोड़ी देर के लिए इग्नोर करूंगा क्योंकि मुझे फटाफट से इसे खत्म करना है। चलिए ध्यान दीजिए सर, capital budgeting के अंदर सबसे पहले एग्जाम ओरिएंटेड देखें, क्योंकि ये रिवीजन है तो हम रिवीजन की तरीके से लेके चलेंगे। मतलब ये नहीं है कि कॉन्सेप्ट छूटेगा, हाँ, लेकिन सारे कॉन्सेप्ट को लेके चलेंगे हम, और डिटेल भी रहेगा, डिटेल कम भी रहेगा। सर capital budgeting के सबसे पहले पोर्शन की हम बात करें तो हम टेक्निक पहले कर लेते हैं। पहले हम टेक्निक करेंगे जो एग्जाम में सवाल पूछा जाता है। मेरा इस क्लास के अंदर एक ही पर्पस है कि भैया बच्चों जो लेट भी हो गए या जिन्होंने पहले ठीक से नहीं पढ़ा, एटलीस्ट इस चैप्टर को तो ना छोड़ के जाए। तो capital budgeting की हम टेक्निक की बात करें तो मैं करवाता रहूंगा एग्जाम्पल, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होता रहेगा, फिर डाउट सेशन जो है वो देखते रहेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे टेक्निक के अंदर एक होता है pay back period. Pay back period साथ के साथ आप समझते जाइएगा, जो बच्चा स्पीडली नोटिंग कर सकता है करते जाइएगा। सर पे बैक पीरियड का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे दूं capital budgeting का भी, कि सर यहां पे हमें <clears throat> कैपिटल का मतलब है यहां पे एसेट से, और बजटिंग का मतलब यहां पे सिंपल सी बात है उस एसेट्स को हम बाय करें या फिर नॉट, एक तरीके से डिसीजन मेकिंग, क्या हमें एसेट्स खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो एसेट्स को हमें खरीदना है या नहीं खरीदना है वो एक एंगल से नहीं बता सकते, हमें उसे डिफरेंट डिफरेंट एंगल से चेक करना पड़ेगा कि अगर ऐसा हुआ तो ये सिचुएशन रहता है। तो सेम उसमें से एक है payback period technique. Payback period के हिसाब से हम देखेंगे capital budgeting हमारे लिए ये एसेट्स खरीदना है या फिर नहीं खरीदना है। सर पेबैक पीरियड का मतलब क्या है सर? सर पेबैक पीरियड का मतलब है कि जो आपने पे किया, और सर पे का मतलब जितने का आपने एसेट खरीदा, जितने का आपने एसेट्स खरीदा। सर एसेट्स खरीदा का मतलब आपका इन्वेस्टमेंट, आपका इन्वेस्टमेंट। अगर ये एसेट्स अगर जो भी इन्वेस्टमेंट, और इन्वेस्टमेंट कहाँ किया होगा आपने सर, एसेट्स में किया होगा। अगर आपने इस एसेट्स को खरीदा सपोज करो पांच लाख रुपए का, और ये एसेट्स आपको कमा के देगा, एसेट्स अर्न करके देता है ना हमें, ये एसेट्स आपको अर्न करके देगा, और मान लेते हैं ये एसेट्स आपको एक लाख रुपए साल का अर्न करके देगा, लेकिन सर जब तक इस एसेट्स की लाइफ रहेगी तभी तक तो आपको अर्न करके देगा ये। तो हम बात करें इस एसेट्स की लाइफ और अर्निंग की बात, तो मान लेते हैं इस एसेट्स की लाइफ जो है वो सपोज करो कि है चार साल, सपोज करो चार साल है। सर अगर इस एसेट्स की लाइफ चार साल है तो हमारा पेबैक पीरियड क्या होगा? पेबैक पीरियड का मतलब मैंने पे क्या किया पांच लाख, ये हमारे वापसी कब आ जाएंगे? सर वापसी इसका फॉर्मूला होता है हमारा, पेबैक पीरियड निकालने का तरीका क्या होता है सर, हमारा इन्वेस्टमेंट जितने का भी किया हो डिवाइडेड बाय आपका जो भी एनुअल इनफ्लो हो, एनुअल इनफ्लो। तो सर इन्वेस्टमेंट हमारा यहां पे कितने का है और एनुअल इनफ्लो कितने का है हमारा, एक लाख। तो सर हमारा ये पांच साल में हमारा पैसा वापसी मिलेगा, पांच साल में हमारा पैसा वापस मिलेगा। सर सवाल कैसा पूछा जाएगा, या तो पूछा जा सकता है पेबैक पीरियड निकालिए, तो सिंपल आपको यहां तक निकाल के छोड़ देना है। लेकिन अगर दो मशीनरी है तो आपसे पूछा जा सकता है बेस्ट कौन सा है, तो जिसका पेबैक पीरियड कम है, जिसका पैसा लगाने के बाद बहुत जल्दी रिकवर हो जाएगा, वो हमारे लिए रहेगा बेस्ट। और सर इनफ्लो क्या होता है इसे हम बाद में अभी डिस्कस करेंगे, मतलब मैं धीरे धीरे बताता जाऊंगा और आपको देखते जाना है। सर इन्वेस्टमेंट क्या है यहाँ पे, इन्वेस्टमेंट का मतलब यहाँ पे क्या है सर, एसेट, जो भी एसेट्स में लगाएंगे। इनफ्लो क्या होता है सर, इनफ्लो देख लीजिए, 90% चांसेस है आपको एग्जाम में गिवन होगा। सर अगर एग्जाम में गिवन नहीं हुआ तो निकालने का तरीका पता होगा। इनफ्लो होता है हमारा सेल्स माइनस में हम कर लेते हैं variable cost plus fix cost, यानी सर माइनस में माइनस में कर देंगे हम टोटल कॉस्ट या टोटल कॉस्ट, ठीक है। फिर माइनस करेंगे अलग से स्पेशली डेप्रीशिएशन। इस डेप्रीशिएशन को मैं हाईलाइट कर देता हूं क्योंकि आपका यही एक ऐसा पॉइंट है जो कि इनफ्लो में रोल प्ले करता है सर, डेप्रीशिएशन। इसके बाद जो प्रॉफिट आएगा इसमें से माइनस कर देंगे सर टैक्स।
टैक्स निकालने के बाद आएगा हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में यूज कर लेता हूं पीएटी। वापस से इसमें अगर आप ऐड कर देते हो डेप्रीशिएशन तो आपका निकल के आता है इनफ्लो, तो आपका निकल के आएगा इनफ्लो। और जो यहां पे निकल के आया है आपका, ये आएगा हमारा ई ए टी, ई बी टी, ठीक है। तो ये हमारा इनफ्लो निकालने का तरीका है कि इनफ्लो निकालेंगे, लेकिन मैं फिर से अगेन कहूंगा एग्जाम में मैक्सिमम चांसेस है आपका ये आ जाए, सीधा इनफ्लो बता दे। तो सर पहला टॉपिक क्या कर रहे हैं हम, पेबैक पीरियड। इसके अंदर कितने टॉपिक करेंगे, एक पेबैक करेंगे, एक एनपीवी करेंगे, एक आईआरआर करेंगे, दो छोटे छोटे टॉपिक, तीन टॉपिक चार टॉपिक करते हो चैप्टर पूरा फिनिश्ड हो जाता है। फिर आपका रहता है लैंग्वेज समझना और उसको इंप्लीमेंटेशन करना। तो सर पेबैक पीरियड समझ में आए, पेबैक पीरियड क्या होता है, लेकिन अब पेबैक पीरियड इतना आसान नहीं, दो तरीके का हो सकता है। तो चलिए एक तरीके से अब हमारा चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है। पहला technique payback. Sir payback period की बात करें तो दो तरीके से सवाल पूछे जाते हैं। सर दो तरीके के सवाल पूछे जाते हैं एग्जाम में। नंबर वन, जब आपका इनफ्लो इक्वल हो और जब आपका इनफ्लो अनइक्वल हो, अनइक्वल हो, दो तरीके के ही सवाल बनते हैं इसमें। अगर ये दो तरीके समझ में आ जाते हैं आपको तो यानी पेबैक पीरियड आपका खत्म हो जाता है। सर दो तरीके का सबसे पहले इसका एग्जाम्पल ले लिया जाए, फॉर्मूला लिख लेते हैं फिर एग्जाम्पल लिख लेंगे। फॉर्मूला कहता है सर पेबैक, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, ठीक है ना, payback is equal to investment, या मैं लिख दूं एसेट की वैल्यू, इसको डिवाइड कर देंगे annual inflow, that is payback period. Sir example मान लेते हैं X Y Z limited purchase machineries rupees ten lakh and generate annual inflow, मैं इनफ्लो की बात कर रहा हूं यहां पे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात नहीं कर रहा। Inflow rupees 2.5 lakh. Sir annual का मतलब ये हर साल 2.5 लाख, 2.5 लाख जो भी लाइफ व्हाटएवर मशीनरी की रही हो वो इनफ्लो ये जनरेट करता रहेगा। बड़ी सीधी सी बात है। आंसर फॉर्मूले में कहता है इन्वेस्टमेंट या एसेट्स की वैल्यू फाइंड करो, तो सर इन्वेस्टमेंट कितना है डिवाइडेड बाय कहता है जो एनुअल इनफ्लो हो रहा है, तो सर क्या हर साल इक्वल इनकम है? जी हाँ, हर साल इनकम इक्वल है, 2.5 ईयर। तो सर 2.5 लाख है, सॉरी मैंने 2.5 ईयर कर दिया, तो सर कितने आगे 4 ईयर, कितने आगे आपके 4 ईयर, तो आ गए आपके सर 4 ईयर। मैं इसी में एक एग्जांपल ले लेता हूं, मैं अलग मार्कर इस्तेमाल कर लेता हूं रेड। सपोज करिए इनकम जो होता इसकी जगह पे पॉइंट नंबर 2 होता 30,000 रुपए या 3 लाख रुपए, तो हमारा पेबैक पीरियड क्या होता? तो हमारा पेबैक पीरियड होता 10 लाख डिवाइडेड बाय 3 लाख। आंसर क्या आया? 3.33, ये ईयर माना जाता, ठीक है ना। कई बार सवाल में एग्जामिनर पूछ लेता है आप इसको बताइए कितने साल और कितने महीने में ये रिकवरी होगी। तो जब आपसे पूछा जाएगा ना साल और मंथ में बताइए, तो आप क्या करेंगे सर, 3 को रहने देंगे और जो पॉइंट थ्री है ना उसको आप 12 से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी जो पॉइंट थ्री है इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, क्योंकि इस महीने एक साल में 12 होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए बताइए कितने साल और कितने दिन, तो इसको मल्टीप्लाई जो करेंगे 360 या 365 से। हालांकि पूछा रेयर जाता है, पेबैक पीरियड पूछा जाता है, लेकिन इतना टेक्निकलिटी में नहीं जाएंगे वो।
इसके बाद जब अनइक्वल इनकम होगा तो कैसे निकाला जाएगा, फॉर्मूला बाद में, पहले एग्जाम्पल। सर एग्जाम्पल क्या कहता है कि एक मशीनरी खरीदा रुपीस टेन लाख का और इनकम है ईयर वन का, ईयर टू का, ईयर थ्री का, ईयर फोर का। सर इनकम पहले हमारा रहा दो लाख, तीन लाख और छह लाख और चार लाख, कुछ ये इनकम होगा। इनकम का मतलब सर इनफ्लो, इनकम का मतलब सर इनफ्लो। मैं डायरेक्टली इनफ्लो दे रहा हूं, किसी में भी मैं इनफ्लो निकालने के लिए नहीं दे रहा। जब हम एक और एग्जांपल लेंगे उसमें ले लेंगे। आपको कहा गया फाइंड पे बैक पीरियड। तो जब अनइक्वल इनकम होता है तो सबसे पहले हमें सीएफ निकालना पड़ता है। जब अनइक्वल इनकम होगा तो सबसे पहले हम सीएफ निकालेंगे। सर सीएफ क्या होता है आपका? क्यूमुलेटिव वैल्यू। आपका सी पहला आएगा दो लाख, इसमें जोड़ते जाएंगे, ये आएगा पांच लाख, फिर जोड़ देंगे, ये आएगा ग्यारह लाख, फिर जोड़ देंगे, ये आएगा पंद्रह लाख। हमें डिटरमाइन करना है कि हमारा दस लाख रुपए कहां आ रहा है। तो सर दस लाख रुपए या तो मेरा तीसरे और दूसरे साल के बीच में कहीं आ रहा है, ना तो तीसरे साल में दस लाख है और ना ही दूसरे साल में है। मैं ये जरूर कह सकता हूं कि दो साल कुछ महीने बाद रिकवरी हो जाएगी। तो यानी सर अगर मैं पे बैक पीरियड निकालूं तो बड़ी सिंपल सी बात है, एक तो दो साल और कुछ महीने, कुछ महीने का मतलब प्लस इसमें महीने जोड़ दिए जाएं, इसके अंदर एवरेज ले लेंगे। सर हमारा दो साल में तीन लाख रिकवरी होता है, तो रिक्वायर्ड अमाउंट और कितना है कि हमारा पांच लाख रुपए कि कितने अमाउंट और है, दो साल में हमारे कितने रिकवरी हो रहे हैं, तो कितना और पैसा चाहिए कि मेरे दस लाख बन जाए। हमें कितना टारगेट है रिकवर करने का, तो कितने और रुपए हैं कि दस लाख बन जाए। तो जवाब है सर और पांच लाख रुपए इकट्ठा करना है, तो पांच लाख। लेकिन जैसे ही हम अगले साल जाते हैं तो कितना कमा लेते हैं, अगले साल जैसे ही हम जा रहे हैं तो अर्निंग हो जाती है तो छह लाख, तो इसका एवरेज कर लेंगे हम।
कितना? छह लाख। तो सर ये क्या आ गया हमारा? टू पॉइंट, बताइए डिवाइड करके, 2.83। बच्चों ने बता दिया 2.83 ये ईयर है। अब इसका मैं फॉर्मूला लिखूंगा। सर इसका फॉर्मूला क्या होगा पेबैक पीरियड का? Payback period is equal to आपका जिस साल कंप्लीट होगा वो साल नहीं, आपका ईयर प्लस रिक्वायर्ड अमाउंट, कोई फॉर्मूला नहीं है बस मैं लिख रहा हूं, divided, uh, divided by next year income या नेक्स्ट ईयर इनफ्लो कह लो आप, नेक्स्ट ईयर इनफ्लो मैं दोबारा लिख देते हैं, required amount divided by next year inflow. Sir ये रिवीजन क्लास है, ये फॉर्मूला इस्तेमाल होगा। सर एक और एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में मान लेते हैं हमारे पास मशीनरी रुपीस टेन लाख और जो इनफ्लो है ईयर वन का, ईयर टू का, ईयर थ्री का, ईयर फोर का, ईयर फाइव का। Sir that is not inflow. इस बार जो मैं आपको दूंगा वो इनफ्लो नहीं दूंगा मैं, दैट इज आपका प्रॉफिट। यानी सर आपका प्रॉफिट है यहां पे दो लाख, पांच लाख, चार लाख, तीन लाख और दो लाख, कुछ ऐसे गिवन है। सर साथ के साथ मैं आपको दूंगा यहां पे टैक्स का रेट। सर टैक्स रेट है पचास परसेंट, तो सर अगर पचास परसेंट आपका टैक्स का रेट हुआ और आपका डेप्रीशिएशन जो है वो एनुअल डेप्रीशिएशन मान लेते हैं वो है पचास हजार। एसएलएम के हिसाब से मैंने फिक्स कर दिया एनुअल डेप्रीशिएशन पचास हजार। तो ऐसे सवाल जब भी आएंगे ना तो ये क्या है हमारा, और सर हम प्रॉफिट को सीएफ नहीं कर सकते, सीएफ करना होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें प्रॉफिट को कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, फिर हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इसको इनफ्लो में कैसे कन्वर्ट किया जाए वो देख लेते हैं। सर इनफ्लो का फॉर्मूला अगर आप पूछते हैं तो इनफ्लो इज इक्वल टू होता है हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्लस में माइनस करते हैं डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन माइनस करने के बाद फिर माइनस करते हैं टैक्स और फिर प्लस कर देते हैं इसके अंदर हम डेप्रीशिएशन। यानी सबसे पहले प्रॉफिट में से डेप माइनस करो, फिर माइनस उसमें से करो टैक्स, फिर जो आंसर आया उसमें वापस एड बैक कर दो डेप्रीशिएशन, दैट इज क्या होगा इनफ्लो। पीछे स्टेटमेंट में देखिए सबसे पहले क्या था प्रॉफिट, प्रॉफिट में से सबसे पहले माइनस किया डेप, फिर आया ये वाला प्रॉफिट, फिर हमने वापस डेप ऐड कर दिया तो हमारा क्या बना वो इनफ्लो। बहुत सीधी सी बात है। तो सर यहां पे हमें पहले क्या निकालना पड़ेगा, इनफ्लो निकालना पड़ेगा। तो मैं थोड़ा सा इनफ्लो पहले निकाल लेता हूं। उस इनफ्लो के निकालने के लिए नेक्स्ट पेज का इस्तेमाल करते हैं। सर जो इनफ्लो निकालेंगे सबसे पहले होगा ईयर, फिर होगा आपका इनफ्लो, फिर होगा डेप्रीशिएशन, फिर होगा आपका बैलेंस, फिर होगा आपका टैक्स, फिर होगा आपका बैलेंस। चलिए देखिए हर बार करने का प्रेजेंटेशन अलग-अलग होगा। यहां पे मैंने लिखा ईयर, यहां लिखा प्रॉफिट, यहां लिखा डेप्रीशिएशन, अब यहां लिख दिया मैंने बैलेंस, फिर लिखा मैंने टैक्स और फिर लिखा मैंने बैलेंस, फिर लिखा मैंने डेप्रीशिएशन एड बैक कर दिया क्योंकि डेप पहले ही है तो दोबारा नहीं लिख रहा, फिर आ जाएगा हमारा इनफ्लो।
सर इनफ्लो क्या होगा? मैं रॉ लिख देता हूं, ए और बी, ये सी है, सी कैसे आया? सी आएगा ए माइनस में बी। सर ये डी है और ये होगा ई। ई कैसे आएगा सर? ई आएगा हमारा सी माइनस में डी। और सर ये है एफ, एफ कैसे आएगा सर? ई प्लस में बी। समझ में आ रही है क्या कहां पिक करना है? सर पिछले सवाल के अंदर देखा जाए तो ईयर वन था, ईयर टू था, ईयर थ्री था, ईयर फोर था, ईयर फाइव था। ये हम तैयारी कर रहे हैं इनफ्लो बनाने की। तो दो लाख, पांच लाख, चार लाख, तीन लाख, दो लाख, दो लाख, पांच लाख, चार लाख और दो लाख। सर डेप्रीशिएशन फिक्स कर दिया पचास हजार। एस एल एम है, डब्ल्यू डी बी होगा तो आप डब्ल्यू डी बी लगा लेंगे। अब हमें क्या करना है, बैलेंस माइनस करके निकालेंगे तो 150, 450, 250, ये सर 350, दैट इज 150। सर अब टैक्स का बात करें 50% तो 75,000, 2.25 लाख, 1.75 लाख, 1.25 लाख और 75 लाख। माइनस करके भी यही आ जाएगा, माइनस करके भी यही आ जाएगा। सर वापस डेप ऐड करके यहां पहुंचाइए 125, 50,000 वापस इसमें ऐड करिए 275, 225, 175, 125। इससे मुश्किल सवाल आएगा नहीं पे बैक पीरियड में। अब इसके बाद अगले टेबल पे चलेंगे और यहां पे सर हम क्या निकालने वाले हैं, यहां पे निकालने वाले हैं हम सीएफ।
यहां पे निकालेंगे सीएफ। सीएफ कैसे आएगा सर? एक लाख पच्चीस हजार और चार लाख इसमें जुड़ता जाएगा, छह पच्चीस, आठ लाख, नौ लाख पच्चीस हजार। सर थोड़ा सा मेरे सवाल में अमाउंट को बढ़ा के लेना चाहिए, एक साल और ले लेते हैं। पांच लाख पचास हजार, ये एक और ले लिया, और दो पिछहत्तर, और सर ये क्या आ जाएगा? देखिए मैं तो एग्जाम्पल ले रहा हूं सर। अब payback period, payback period को आप ध्यान से देखें तो सबसे पहले आप चेक करिए दस लाख कहां होता है। अगर एग्जैक्ट डिजिट दस लाख कहीं आ गया तब तो कुछ करना ही नहीं, आपको बता ही दोगे चार साल पांच साल। अब दस लाख रुपए कहां आ रहा है सर? दस लाख रुपए इन दोनों के बीच में है, यानी मैं बोलूं पांचवें साल में दस लाख आएगा तो गलत है, बोलूं छठे साल में दस लाख आएगा तो ये भी गलत है। तो सर हमारा लेंगे पहले फाइव ईयर। अब हमें देखेंगे कि भैया हमें और कितने पैसे की जरूरत है, रिक्वायर्ड अमाउंट, तो प्लस कर देंगे रिक्वायर्ड अमाउंट, तो कितने की रिक्वायर्ड अमाउंट प्लस करेंगे तो सेवेंटी, पांचवें साल में नौ पच्चीस तो मिल ही रहे हैं, जरूरत कितने की है? दस लाख की, तो और कितने? पिछहत्तर। सर अगले साल जब जाओगे तो एक्स्ट्रा इनकम कितना आ जाएगा उसका एवरेज करेंगे, अगली बार इनकम आ जाएगा दो लाख, तो सर जवाब आएगा कितने का, पूरा करके बता दो, फाइव पॉइंट। सर ये सवाल हो गया डन। छठे साल में भी हमने ले लिया था five point two seven, pay back period खत्म, इससे ज्यादा कुछ ना तो आ सकता है ना आया है। पहले देखिए एक कॉन्सेप्ट, सिर्फ तीन ही कॉन्सेप्ट करते हो capital budgeting खत्म हो जाता है, payback period, NPV, IRR, बस। इसके बाद, बाद हम करने वाले NPV, net present value. Sir month वाला बता दो, अगर मंथ वाला बोले ना तो जैसे ये आंसर आया, बच्चे पूछ रहे हैं सर एक बार मंथ वाला बता दो, तो सर मंथ तो मंथ में सर पाँच साल तो है, और मंथ को निकालने के लिए जैसे टू पॉइंट टू सेवन है, इसको ट्वेल्व से करिए तो कितने आ रहे हैं? Three point three point two four. तो सर जवाब आएगा आपका five year three point two four month. अगर मैं बोलूं डेज के हिसाब से बताइएगा बैलेंस, तो पाँच साल तो है ही है ना सर। और इसके बाद हम क्या करेंगे, 0.27 को मल्टीप्लाई 360 से ज्यादा से ज्यादा करते हैं, पैंसठ भी कर दो चलेगा। कितने दिन आ गए? 98। वैसे भी देखो तीन महीने और प्लस में तो 90 दिन से ज्यादा ही होगा, सिंपल सी बात है। टू मैं यहाँ से लेके चल रहा हूँ, हाँ जी 97.2, मैं 97 ले लेता हूँ। तो सर टाइम जो होगा five year 97 days, that's it. समझ में आ गई, मैंने सारे पॉइंट ही कर दिए यहाँ पे तो, ठीक है। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड बहुत रेयर पूछा जाता है, और पूछा भी जाता होगा तो अभी नेट जो करेंगे नेट प्रेजेंट वैल्यू उसमें हो जाएगा हमारा, ठीक है, कोई दिक्कत? आगे बढ़े, चलिए सर अगला टॉपिक नेट प्रेजेंट वैल्यू, जिसे हम एनपीवी बोलते हैं। देखो नेट प्रेजेंट वैल्यू यानी एनपीवी, अगर मैं एनपीवी की बात करूँ तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के सवाल होते हैं। एक सवाल होता है हमारा जिसके अंदर आपको मशीनरी खरीदना है, इसमें हमेशा डिसीजन देना होगा कि मशीनरी आपको बाय करना है और नॉट। तो सर जब कभी भी एनपीवी पॉजिटिव निकल के आएगा तो शुड बाय, और जब एनपीवी नेगेटिव निकल के आएगा तो रिजेक्टेड। इसकी कहानी में ये ध्यान रखना है आपको। सर इसके बाद हम बात करें, इसमें कैटेगराइज है क्वेश्चन का। एक तो हो जाएगा मशीनरी दे देगा आपको और उस मशीनरी का आपको इनफ्लो दे देगा।
एक तो यहां से पूछा जा सकता है, दूसरा आपको एक ओल्ड मशीनरी देगा और you are plan to purchase new machinery, एक इस टाइप पे क्वेश्चन होगा। एक आपका हो सकता है इसमें टाइप लाइक केस बेस्ड, जिसके अंदर काफी सारी जानकारी दे देगा वो। हमारे एग्जाम के अंदर कौन सा पूछा जाता है, कोई भी पूछा जा सकता है, लेकिन सबसे ज्यादा पॉपुलर ये वाला है। तो मैं एक एक करके तीनों केसेस के, एक इस केस का क्वेश्चन, एक इस केस का क्वेश्चन, एक इस केस का क्वेश्चन करूंगा, एनपीवी भी खत्म। सर सवाल ये है, सबसे पहले नेट प्रेजेंट वैल्यू का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं ये टाइम है और आपके पास एक मशीनरी है। अब मशीनरी तो आज खरीदा तो पे तो आपने आज कर दिया, मान लेते हैं आज पांच लाख रुपए का मशीनरी खरीद लिया, लेकिन ये मशीनरी इनकम धीरे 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 आपको कमा के देगा एनुअल बेसिस पे। तो आपको फैसला आज लेना है कि मशीनरी खरीदे या ना खरीदे। तो सबसे पहले अगर भले ही आपको मैं बोलूं कि इस दिन आपको दो लाख रुपए मिलेंगे दस साल बाद या पांच साल बाद, तो इसकी वैल्यू आज की डेट पे दो लाख है ही नहीं। आपके पॉकेट में जितने दस साल बाद सौ रुपए का, अगर मैं बोलूं आज आप दस रुपए ले लो या दस साल के बाद आप दस रुपए ले लो, तो आप बोलोगे सर आज ही दस रुपए दे दो। मैं बोलूंगा दस साल के बाद ग्यारह रुपए ले सकते हो, तब भी आप नहीं एग्री होगे, बोलोगे भैया उतने का तो ब्याज हम कहीं से ले लेंगे। और दूसरा फैक्टर ये भी है, जितना खाना आप आज दस रुपए में खा सकते हो, दस साल बाद दस रुपए में उतना खाना नहीं मिलेगा। तो सर दो लाख रुपए आपको दस साल बाद मिलता है सपोज, तो उसकी वैल्यू आज की डेट पे मे बी नाइनटी एट थाउजेंड हो। हमें अगर ऐसा बोला जाए कि भैया एक मशीनरी है, उस मशीनरी के ऊपर हर साल की इनकम इतनी है, तो हम उसे जोड़ के माइनस करके बता दें, तो ये तो सिंपल हो गया, तो कोई आम व्यक्ति भी बता देगा। आपको क्या करना होगा, इन सभी वैल्यू को पहले आपको प्रेजेंट में लेके आना पड़ेगा। और सर हमें पता चल जाए कि एक रुपए की कितनी वैल्यू होने वाली है, तो उससे मल्टीप्लाई कर दूं अगर इनफ्लो को, तो प्रेजेंट वैल्यू पता चल जाता है। तो इसके अंदर एक हमारा जो कि हमने टाइम वैल्यू ऑफ मनी या कभी भी पीवीएफ हम यूज करेंगे। तो सर इसके अंदर भी सवाल दो तरीके के, सर सवाल दो तरीके का।
एक हो सकता है आपका मशीनरी से इनकम जो हो इक्वल ना हो, या हो सकता है एक मशीनरी से इनकम जो हो इक्वल हो। सर एग्जाम्पल मान लिया मैंने एक मशीनरी खरीदा, रुपीस टेन लाख का आज एक मशीनरी की कीमत है, और हम प्लान कर रहे हैं कि इस मशीनरी को खरीदे या नहीं खरीदे, और ये मशीनरी हमें पैसे कमा के देगा कुछ इतने, पहले दो लाख, तीन लाख, चार लाख और छह लाख, ये कुछ पैसे कमा के देगा। नॉर्मल इंसान देखेगा कि भैया दस लगा रहे हैं, दो और तीन पांच, चार नौ और छह, पंद्रह लाख आ रहे हैं। तो नॉर्मल इंसान यही कहेगा कि भैया पांच लाख रुपए का तो फायदा ही है इस मशीन को खरीदने में, ले लिया जाए। लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो सर जो ये पांच लाख इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, अगर और कहीं करते तो उसका ब्याज भी मिलता, वो ब्याज भी तो नुकसान हो रहा है। तो हम दोनों चीजों को मिला के कितना हमारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट लॉस हो रहा है और कितना कमाई हो रहा है, दोनों को माइनस करके तब करते हैं, यानी जिसे बोला जाता है प्रेजेंट वैल्यू में लेके आना। अगर ये कहीं भी, अगर ये हमारा कहीं भी कुछ करता तो इसको मिलता इंटरेस्ट, मान लेते हैं पंद्रह प्रतिशत के हिसाब से इंटरेस्ट कितना मिलता, पंद्रह परसेंट। सवाल ये है कि इस मशीनरी को खरीदे कि ना खरीदे। चलिए इस सवाल को कर लेते हैं, इस मशीनरी को खरीदा जाए या ना खरीदा जाए। सबसे पहले हम लेंगे ईयर, ईयर के बाद आएगा आपका इनफ्लो, इनफ्लो के बाद आएगा फैक्टर, फैक्टर के बाद आएगा टोटल। ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सर, ईयर की बात करें, ईयर वन, ईयर टू, ईयर थ्री और ईयर फोर, पहले साल की इनकम। अब ये इनफ्लो है, मैं बता देता हूं, ये जो है इनफ्लो है सर, तो इनफ्लो दो लाख, इनफ्लो तीन लाख और इनफ्लो चार लाख और इनफ्लो छह लाख, ये इनफ्लो है। और सर इसके बाद निकालेंगे पीबीएफ, और रहेगा ये कितने परसेंट, ये रहेगा हमारा पंद्रह परसेंट। तो सर इसको निकालने के लिए बड़ी सीधी सी बात है, कैलकुलेटर होना जरूरी है और आपके पास बहुत सिंपल कैलकुलेटर इस टाइप का होना चाहिए। करना कैसे, स्टेप देखिए। वन को आप डिवाइड करेंगे सर, जो परसेंटेज है वन प्लस में परसेंटेज जो भी है वो, जैसे कि वन पॉइंट फाइव आ गया, यानी सर जो एक्चुअल डिवाइड करना है वन डिवाइडेड बाय one point one five, तो आपको एक साल का प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा। सर ये पंद्रह परसेंट कहां से आया? हर बार सवाल में आपको ये पंद्रह परसेंट गिवन होगा या दस परसेंट गिवन होगा, जो भी परसेंटेज है उसके हिसाब से। तो वन डिवाइडेड बाय one point one five, इसके बाद आपको प्रेस करना इक्वल टू। जैसे ही एक बार इक्वल टू हम प्ले, आ, प्रेस करके आएंगे तो ये आ गया मेरे पास, आप भी निकालिए कैलकुलेटर में, एट सिक्स नाइन। तो एक रुपए आपका एक साल के बाद एक रुपए नहीं रहेगा, वो 86 पैसे के बराबर हो जाएगा। सर अगले साल की बात करें तो 0.756, अगले साल की बात करें तो जितने भी निकालना है ना, हर साल के लिए इक्वल टू इक्वल टू दबाते जाएंगे तो अगले साल का आता जाएगा। Six five seven, zero point five seven one. अब हमें क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके हमें निकालना है प्रेजेंट वैल्यू। तो आपको याद आ रहा होगा जिसने टाइम वैल्यू ऑफ मनी लिया होगा तो उसमें यही कर रहे थे हम।
तो सर दो lakh into eight six nine one seventy three eight double zero, two two six eight hundred, two six two eight hundred, three four two sir six hundred. Sir total आ गया दस लाख छह हजार। ये पेमेंट आ गया है। हमसे पूछा क्या गया, find NPV, net present value. और मैंने वैसे भी पूछा नेट प्रेजेंट वैल्यू ना भी पूछा जाए, इसके अलावा अगर आपसे पूछ दिया जाए कि वेदर मशीनरी परचेज और नॉट, बड़ी सीधी सी बात है। तो सर एनपीवी निकालने के लिए फॉर्मूला होता है हमारा, फॉर्मूला क्या बेसिकली होता है NPV is equal to पर इनफ्लो या फिर प्रेजेंट वैल्यू माइनस में आउटफ्लो बोल लो या एसेट वैल्यू बोल लो, इसको आउटफ्लो भी बोल देते हैं। सर एनपीवी प्रेजेंट वैल्यू है दस लाख माइनस मशीनरी था दस लाख का, सर आंसर आ गया छह हजार। तो सर मैंने कहा कि अगर ये आता है पॉजिटिव तो छह हजार पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है तो शुड बाय और एक्सेप्टेड, शुड बाय और एक्सेप्टेड। ये था जब हमारा इन-, इनकम जो दे रखा हो इनफ्लो, वो कैसे दे रखा हो, अनइक्वल। देखो दो तीन चार, ऐसा नहीं है कि हर साल दो दो हो। अगला करते हैं हम ये वाला पॉइंट, यहां तक देखिए पहले किसी को डाउट। यस, इनफ्लो को पीवीएएफ से मल्टीप्लाई करते हैं। बच्चे पूछ रहे हैं सर ये पीवीएफ कैसे आया। मान लो ए और बी, प्रेजेंट वैल्यू है ए इंटू में बी, ए इंटू में बी, चलिए, यानी एक सवाल इस पे भी आएगा, पंद्रह नंबर का चैप्टर है ये। एक सवाल आएगा जिसके अंदर आपसे नेट प्रेजेंट वैल्यू भी पूछ लेगा, पे बैक पीरियड। क्या इस सवाल का आप पे बैक पीरियड निकाल पाओगे? सिंपल अनइक्वल इनकम है, जो अनइक्वल इनकम वाला है उसके हिसाब से निकाल लेंगे। तो मैं एक एक टॉपिक करा रहा हूं, बाकी सब जुड़ता जाएगा। अगले पॉइंट पे चलते हैं। जब हमारा इक्वल इनकम हो, इक्वल इनफ्लो हो, सर एग्जाम्पल मैंने कहा मशीनरी रुपीस टेन लाख रुपीस का हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं बाय करने का, और लाइफ हमारे मशीनरी का जो दे रखा है वो है टेन ईयर। एनुअल जो आपका होगा एनुअल इनफ्लो डेढ़ लाख रुपए है और दस सालों तक, या फिर मैं थोड़ा और सवाल छोटा कर दूं, सिर्फ कॉन्सेप्ट ही तो बताना है हमें। लाइफ मैंने कर दिया फोर ईयर और एनुअल इनफ्लो होगा तीन लाख रुपए, और सर रेट जो है कॉस्ट हमारा अगर कहीं और इन्वेस्टमेंट करें तो वो है बीस परसेंट का। तो whether should machinery purchase और नॉट परचेज, तो एक तो थोड़ा सा लंबे मेथड है जो कि हमने अभी सीखा है, वैसे भी कर सकते हैं, मैं एक बार वो करके दिखाऊंगा, फिर एक बार क्यूमुलेटिव सीवीएएफ से भी करके दिखाऊंगा। तो सर पहले लंबे मेथड से कर लेते हैं। सबसे पहले होगा ईयर, ईयर के बाद होगा आपका इनफ्लो, इनफ्लो के बाद होगा आपका पीवीएफ, और पीवीएफ के बाद होगा आपका सीधा प्रेजेंट वैल्यू। सर इन सवालों की प्रैक्टिस कहां से करें हम? तो सवालों की प्रैक्टिस करने के लिए आपके टेन ईयर में क्वेश्चन गिवन, और मैं ये भी बताऊंगा कि स्टार्ट कहां से करना है, कौन से नंबर से, कहीं आपने आगे पीछे कहीं से किया तो फिर प्रॉब्लम आ जाती है उसमें। एक दो तीन चार, इसके बाद बात करते हैं हम इनफ्लो।
सर इनफ्लो की बात करें तो हर साल कहता है तीन लाख, तो कोई दो राय नहीं है, तीन लाख, तीन लाख और तीन लाख। और पीवीएफ की बात करें 20% के रेट से, तो पहले साल का जो फॉर्मूला पहले अप्लाई किया था वही निकालेंगे सर, यानी 1 divided by 1.2 equal to 0.833, एक बार फिर इक्वल टू 0.694, फिर से इक्वल टू 0.578, फिर से इक्वल टू 482। अब सर हमें मल्टीप्लाई करके पीवी निकालना है। सर मल्टीप्लाई करके पीवी निकालना है तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया जाएगा। पहले का क्या आ जाता है? अब पहले का आ जाता है एक लाख चौवालीस, लास्ट वाले का निकाल रहा हूं, सड़सठ पांच। पहले का आता है point eight three three into में तीन लाख, दो लाख उनचास हजार नौ सौ, six point nine four four sorry point six nine four, ये आ जाएगा two zero eight two double zero, तीन लाख इंटू में point five seven eight, one seven three four double zero. Total निकाल लेते हैं, two four nine nine double zero, two zero eight two double zero, one seventy three four double zero, one double four six seven five, ये आ गया sir double seven six one seven five. Sir NPV आपने बताया एनपीवी होता है और उसी पे डिसीजन होगा। NPV is equal to present value minus में आउटफ्लो। सर प्रेजेंट वैल्यू क्या? प्रेजेंट वैल्यू इनफ्लो टोटल। तो sir seven seven six one seven five का इनफ्लो है, माइनस में दस लाख का एसेट्स था, तो माइनस दस लाख, तो यहां पे आ जाता है दो लाख तेईस हजार आठ सौ पच्चीस रुपए नेगेटिव का, दो लाख पच्चीस हजार नेगेटिव का। अब दो लाख पच्चीस हजार अगर नेगेटिव की मैं बात करूं तो सर ये हमारा रिजेक्ट हो जाना चाहिए।
ये क्या हो जाना चाहिए, रिजेक्ट हो जाना चाहिए। अब सर इस सवाल को मैंने बड़े थोड़े लंबे तरीके से किया है। अब इसको हमारे पास एक शॉर्टकट भी होता है, लेकिन शॉर्टकट हमेशा अप्लाई करने के लिए कुछ कंडीशन होता है। वहाँ कंडीशन है कि जो ये इनकम है ना वो हमेशा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करते हैं, हम प्रेजेंट वैल्यू कैसे निकालेंगे? सर प्रेजेंट वैल्यू निकाला जाएगा, मैं इधर कर देता हूं। चलिए अब एक इसका ना मैं थोड़ा सा मैथमेटिकल में अगर जाऊं तो मैथमेटिकल फॉर्मेट में देखा जाए तो सर अगर मैं इसका टोटल कर लूं, हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहां पे कॉमन देखा जाए तो तीन लाख है और तीन लाख में इन सभी के जोड़ से मल्टीप्लाई कर लूं, व्हाटएवर जो भी आता है, इन सभी को प्लस करके मल्टीप्लाई अगर कर लेता हूं मैं तो हमारा रिजल्ट सेम आता है। तो यही शॉर्टकट में करेंगे कि हम इन सभी को क्या करेंगे, प्लस कर लेंगे। तो कैलकुलेटर पे एक तरीका होता है इन सभी को कैलकुलेटर पे प्लस करने का, क्या होता है sir, one divided by one plus जो आर करते हो ना, उसके बाद आप equal to equal to equal to, जैसे चार साल का है तो आप चार बार दबाओगे, उसके बाद आपके कैलकुलेटर में एक जीटी वर्ड का बटन होगा, इस बटन को जैसे प्रेस करोगे ये टोटल हो जाएगा। तो यानी सर जैसे मैं अगर इसी को बात करता हूं तो one divided by one point two equal to एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, हर बार इक्वल टू, और जीटी दबा दिया तो इसका आ गया टू पॉइंट एट एट समथिंग आ जाएगा। तो यानी सर अब अगर मैथमेटिकल में जाएंगे तो तीन लाख तो कॉमन निकाल लिया, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू पॉइंट फाइव एट एट से तो रिजल्ट ये आ जाएगा। तो यहां पे वही करना है हमारा ईयर, सर ईयर मान लेते हैं एक से लेके चार साल तक मेरी जो इनफ्लो होगी वो होने वाली है सर तीन लाख। और सर यहां पे अब पीवी एएफ लेंगे, यानी ए का मतलब होता है एन्युटी, एन्युटी का मतलब होता है एक तरीके से सबका एक्यूमुलेट कर लेना। तो पीवीएएफ लेंगे हम बीस परसेंट का, कितने महीने का, साल का सर, चार साल का। तो ये आ जाता है निकल के टू पॉइंट फाइव एट एट। अगर इसको हम तीन लाख से मल्टीप्लाई कर दें into two point five eight eight. तो सर देखिए seven lakh seventy six four hundred, लेकिन सर यहाँ पे seven lakh seventy six one seventy five था, तो यहाँ पे लगभग दो सौ पच्चीस रुपए का डिफरेंस आ रहा है। तो डिफरेंस यहाँ पे हजारों में आ सकता है, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे हमारा आंसर होता है डिसीजन बेस, खरीदना है नहीं खरीदना। तो हमारा एक नेगेटिव आ गया ना, तो चाहे कितना भी डिफरेंस आ रहा हो मैटर नहीं करता, नेगेटिव आ गया तो रिजेक्ट हो जाएगा, बस एग्जामिनर ये पूछेगा। तो सर हमारा ये क्या आ गया सर, सीधा डायरेक्ट आ गया प्रेजेंट वैल्यू इनफ्लो। अब सर अगर आपने ये निकाल दिया है तो सिंपल सा फॉर्मूला लिख लीजिए एनपीवी का जो पहले लगाया था sir, seven seven six four double zero minus का दस लाख, दैट इज आपका आंसर आ गया देखिए two two three six double zero, also negative. तो फिर से यानी अगर इनकम इक्वल हुआ तो तो आप ये वाला शॉर्टकट अप्लाई कर दीजिएगा एग्जाम में। अगर आपने लॉन्ग से किया दिक्कत कुछ भी नहीं है, मार्क्स तब भी पूरे मिलने, बस आपका टाइम कंज्यूम होगा, ठीक है। अगर आपका अनइक्वल इनकम हुआ तो फिर आप कॉमन नहीं ले पाएंगे, जैसे अनइक्वल इनकम था तो कॉमन नहीं ले पाएंगे, तो बस आपके पास एक ही रास्ता बचता है जो ये है, इस तरीके से मल्टीप्लाई करके करना होगा। तो सर सिंपल वाला मशीनरी वाला जो पॉइंट था ये हमने कवर कर लिया मशीनरी इनफ्लो का। अब है ओल्ड मशीनरी और न्यू मशीनरी, इसका एग्जाम्पल लिखना थोड़ा सा रहेगा, मैं इसके लिए करूंगा क्या, क्वेश्चन डिस्प्ले करके फिर कराऊंगा। तो इसके अंदर दो केसेस है, एक ये वाला पॉइंट आ गया और एक केस स्टडी बेस, इस दोनों को अभी कवर करेंगे। इससे पहले कि हम एक और फॉर्मूले की तरफ बढ़ जाते हैं, ठीक है ना, ये दोनों पॉइंट को कवर करेंगे। बेसिकली कुछ डिफरेंस नहीं है, जब ओल्ड और न्यू होगा तो इंक्रीमेंटल बेसिस पे हम काम कर लेते हैं। तो हम देखेंगे तो कई बार क्या होता है, मैंने स्टार्टिंग में ये दोनों टॉपिक जिस बच्चे ने स्टार्टिंग में ही पकड़ लिया तो उसका पूरा चैप्टर खराब हो सकता है। अभी तक आप देखोगे तो लगेगा बहुत सिंपल सी चीज है, एक बार बस आपको रिवाइज करना है। तो हम उन पॉइंट को सबसे लास्ट में कैच करने वाले हैं जिससे हमारा चैप्टर थोड़ा लगे कि भाई टफ हो रहा है। तो हम पहले सिंपल सिंपल, और एग्जाम में सिंपल सिंपल पूछा गया जाता है ज्यादा से ज्यादा, तो हम वो पहले कवर करेंगे। तो हमने एनपीवी कर लिया, हमने पे बैक पीरियड कर लिया, अब करेंगे आईआरआर जो सबसे मेन एग्जामिनर का पॉइंट ऑफ व्यू से रहता है। सर क्या है हमारा अगला फॉर्मूला, क्या है IRR, internal rate of return. Sir internal rate of return, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एग्जामिनर बोलते हैं भैया आईआरआर। अब ध्यान रखिएगा, मैंने किसी भी सवाल के अंदर अभी तक जितने भी कराए कहीं भी मैंने टेबल का इस्तेमाल करना नहीं बताया। डायरेक्ट कैलकुलेटर पे टेबल हम बनाते गए, लेकिन एक बार जरूर ऐसा करेंगे कि मैं सारा टेबल दिखा दूं और कुछ क्वेश्चंस को कैसे किया गया सॉल्यूशन रखूंगा और उसके सामने जैसे एग्जामिनर करते हैं चेक उस तरीके का मैं बता दूंगा। मैटर कुछ नहीं करता, आंसर वही रहेगा, बस एक बार आपको पता लग जाए। सर आईआरआर में आईआरआर वो रेट होता है जहां पे हमारा एक तरीके से देखा जाए तो वो इंटरनल रेट होता है जहां पे हमारा नुकसान और प्रॉफिट कुछ भी नहीं होता, लगभग लगभग ठीक है, बिजनेस बहुत स्मूथली चल रहा है, कहने का मतलब यह है। यानी इंटरनली इस पे थ्योरी भी पूछा जाता है कि what is the internal rate of return. तो इंटरनली जो रेट निकाला जाता है, यानी जो हमारे दो रेट्स होंगे उसके बीच का जो भी होगा उसको बोला जाएगा आईआरआर। एक बीच का रास्ता मान लेते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल दस परसेंट है, सर दस परसेंट है तो अब एक्चुअल कितना होना चाहिए, आपने तो एनपीवी नेगेटिव निकाल लिया। अभी तक देखोगे ना तो आप कहानी के अंदर बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो सटीक नहीं हूं सर, यहां पे आप ज्यादा माइनस कर बैठे हो और सर यहां पे पिछले बार में आप प्लस ही कर बैठे हो, तो ऐसा कुछ बताओ ना जहां पे एनपीवी जीरो आ जाए, वो रेट बताओ इंटरनली, तो वो निकलता है आईआरआर के थ्रू कि वो रेट आ जाता है वहां पे इंटरनली जहां पे हमारा लगभग लगभग जीरो हो जाएगा। तो सर यहां पे इंटरनली रेट ऑफ रिटर्न निकाला जाएगा, तो इसका मतलब सर यहां पे हमें दो रेट पकड़ने होंगे। सर एक लेना पड़ेगा हमें लोअर रेट और एक लेना होगा हायर रेट, एक लेना होगा सर अगर लोअर रेट की बात करें और हायर रेट की बात करें तो क्या है ये, एक एग्जाम्पल लूंगा सारा क्लियर हो जाएगा। सर लोअर रेट क्या है, हायर रेट क्या है, और एक बार में ये समझ में आ जाएगा। सर मशीनरी फिर से दस लाख रुपए का, मशीनरी की बात करें फिर से दस लाख रुपए का, मशीनरी फिर से दस लाख रुपए का। और इनफ्लो, इनफ्लो की बात करें ईयर वन टू, या सर सवाल क्या हम सीधा यहीं पे कर लेंगे ना, वन टू थ्री और फोर, ज्यादा नहीं लेते हैं सर। चार लाख, तीन लाख, दो लाख, एक लाख, या फिर इस एक लाख को कर देते हैं तीन लाख, ठीक है। कॉस्ट जो है वो कॉस्ट है मान लेते हैं हमारा अभी फिलहाल दस परसेंट पे, यानी एक रेट पहले से पता चल गया दस परसेंट। तो ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए, मैं इसी को यहीं पे सवाल भी इसी के ऊपर अप्लाई करता हूं, अलग से नहीं लिखना। सर ये क्या था, ये ईयर था, ये क्या है, इनफ्लो है, और आपका पीवीएफ निकालेंगे दस परसेंट पे। सर जब दस परसेंट पे हम पीवीएफ निकाल लेंगे ना तो क्या आएगा हमारा पहले साल का zero point nine nine eight, नहीं यही आएगा nine point nine zero nine आएगा। सर वही देखो पीवीएफ निकालने का वही तरीका है जो अभी हमने सीखा था, zero point eight two six seven five six eight. Sir अब मल्टीप्लाई करेंगे, जिसको निकालेंगे प्रेजेंट वैल्यू दस परसेंट पे, क्या आएगा प्रेजेंट वैल्यू दस लाख पे, दस परसेंट। ये आ गया हमारा three sixty three six hundred. अगला क्या आएगा टू फोर्टी सेवन, अगला क्या आएगा एक पचास दो सौ, अगला डबल ज़ीरो। सर ये मल्टीप्लाई कर लिया। अब यहाँ पे लेंगे हम इनका जोड़, यानी टोटल। सर ये टोटल क्या है बताइए, टोटल करिए, क्या आता है टोटल? लाइव वाले बच्चों का भी देख लें, बिल्कुल काफी बच्चे बता रहे हैं और काफी बच्चे सिर्फ देखे जा रहे हैं। आईआरआर का सेकंड दो मेथड है, बिल्कुल आईआरआर के एक मॉडिफाइड है और एक ये है। मैं भी पहले ये तो कर लें, क्या छियासठ पांच सौ। सर पहले हम ना इस वाले से एनपीवी निकालेंगे। सर एनपीवी अगर इस वाले से निकालते हैं तो नौ छियासठ पांच सौ माइनस में दस लाख, तो जवाब आ गया हमारा माइनस का तैतीस हजार पांच सौ। हमें एक नेगेटिव वैल्यू मिल गया, यानी आईआरआर निकालने की शर्त यही है कि आपको एनपीवी एक तो नेगेटिव वैल्यू चाहिए और एनपीवी एक आपको पॉजिटिव चाहिए। तो सर अगर किसी को नेगेटिव बनाना हो, अगर नेगेटिव बनाना हो तो आपको रेट जो है ना वो इंक्रीज कर देना चाहिए। अगर पॉजिटिव बनाना हो तो सर रेट को आपको डिक्रीज करना चाहिए। तो आपको नेगेटिव वैल्यू मिल गया है, अब आपको एक निकालना है कौन सा वैल्यू सर? सर अगले हम चलते हैं पॉजिटिव वैल्यू के साइड, एक निकालना है हमें पॉजिटिव वैल्यू। तो सर पॉजिटिव वैल्यू के लिए रेट को क्या कर देंगे सर? रेट बढ़ाना है आपको। यहां पे काफी बच्चों को एक लिबर्टी मैं दे देता हूं ना, अपने हिसाब से बढ़ा लो, तो फिर बच्चे बड़े सवाल पूछते हैं। आप रेट बढ़ाएं और घटाएं जब भी ना पांच पांच के अंतराल में। हमारा पहले दस परसेंट था, मैं रेट घटाने की बात कर रहा हूं तो नौ भी हो सकता है, आठ भी हो सकता है, सात भी, आप अपनी मर्जी से पांच घटा दीजिए। हर बार पांच पांच के गैप में चलिएगा, एरर होगा ही नहीं। तो मैं अगला रेट ले लेता हूं, पीवीएफ ले लेता हूं पांच परसेंट पे। क्यों आपने सर दस से पांच, देखो दस तो सवाल में गिवन होगा और एक रेट आपको मानना पड़ेगा। अगर मान लो ये पॉजिटिव वैल्यू आ रहा होता तो हमें कौन सा वैल्यू चाहिए था? अब नेगेटिव वैल्यू के लिए आपको रेट को क्या करना था, तो मैं दस से आगे चला जाता पंद्रह पे।
देखिए ये बारह पे भी हो सकता है, तेरह पे भी हो सकता है, लेकिन हम पांच पांच का गैप लेंगे कि बार बार ना करना पड़े। नहीं तो बच्चे क्या करते हैं, बहुत कम गैप ले लेते हैं, उससे नेगेटिव पॉजिटिव, एक बार नेगेटिव आया देखा ओहो फिर नेगेटिव आ रहा है, फिर नेगेटिव आ रहा है, तो टाइम खराब करेंगे। इससे अच्छा पांच पांच का क्या करेंगे, गैप ले लेंगे। ठीक है, तो सर यहां पे पांच पांच का गैप लिया तो पहला क्या आएगा, पीवीएफ नौ सौ zero point nine, zero point और जीरो पॉइंट सर यहां पे। अब इसको अगेन मल्टीप्लाई करेंगे, जो प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे पांच परसेंट के हिसाब से, तो किससे मल्टीप्लाई करना है सर, इससे तीन लाख अस्सी हजार। अगला दो बहत्तर, two lakh seventy two thousand one hundred. और ये हर किसी बच्चे का डिफर करेगा, कहीं कोई फाइव थ्री लेगा, कोई सेवन लेगा, एट, तो कोई फर्क नहीं है। कितने सर देखिए पॉजिटिव वैल्यू आया या नहीं आया, टोटल क्या है, कितने आ गए, दस बहत्तर। तो सर पहला टारगेट यही है, आपको एक नेगेटिव वैल्यू चाहिए, एक पॉजिटिव। और देखने भी पता चल रहा है सर नौ लाख है तो दस से माइनस करेंगे तो नेगेटिव जाएगा, दस लाख है और दस से करेंगे तो पॉजिटिव जाएगा। यानी सर एनपीवी अगर मैं यहां पूछूं तो दस लाख बहत्तर हजार एक सौ माइनस में दस लाख, सर ये आ जाएगा बहत्तर हजार, यानी ये सर पॉजिटिव वैल्यू आ गया। अब जाके हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। अब मैं फॉर्मूला लिखूंगा तो समझ में आएगा कुछ। सर आईआरआर कहता है, आईआरआर कहता है सर लोअर रेट लो, प्लस कर दो, प्लस कर दो आप पॉजिटिव वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू डिवाइड कर दो आप, डिवाइड कर दो पॉजिटिव वैल्यू और माइनस कर दो नेगेटिव वैल्यू, और इसको मल्टीप्लाई कर दो आप हायर रेट माइनस में लोअर रेट, और लास्ट में सभी को करने के बाद जो भी आता है, क्योंकि परसेंटेज में होगा तो सौ से भी करेंगे। ये फॉर्मूला है। अब देखिए फॉर्मूला जरूर बड़ा है, लेकिन जब दो तीन बार अप्लाई करेंगे कुछ भी नहीं है इस फॉर्मूले में। डेटा अवेलेबल हो तो बड़े से बड़ा फॉर्मूला आप इजीली कर सकते हैं। सर सबसे पहले लोअर रेट, तो आपके पास दो रेट है दस और पांच, तो कौन सा रेट लेंगे सर? पांच परसेंट।
परसेंट नहीं लगाना, सिर्फ पांच लेना है। प्लस आपको प्लस ये अलग करना है, यहां पे आ जाते हैं आप, पॉजिटिव वैल्यू लेना है। तो इन दोनों के एनपीवी में से बताइए कौन सा पॉजिटिव वैल्यू है, कमेंट में बताइए पॉजिटिव वैल्यू कौन सा है। पॉजिटिव वैल्यू, तो सर पॉजिटिव वैल्यू है बहत्तर हजार एक सौ डिवाइडेड बाय, फिर से रखेंगे हम पहले पॉजिटिव वैल्यू सर, तो बहत्तर हजार एक सौ बिल्कुल सही जवाब दे दिया बच्चों ने। माइनस, अब ध्यान दीजिए इधर भी माइनस है और इधर भी माइनस है, तो अल्टीमेटली माइनस वाला वैल्यू भी इसमें हो जाएगा। तो नेगेटिव वैल्यू कितना है और इनटू में कर देंगे हायर माइनस लोअर, दस माइनस में, पहले देखिए इसको सॉल्व करिए, पांच प्लस, स्टेप बाय स्टेप बताना है आपने, पांच प्लस बताइए, पांच प्लस इस पूरे को सॉल्व करिए। पहले मुझे अमाउंट बताइएगा, बहत्तर हजार एक सौ दस छप्पन सौ और मल्टीप्लाई पांच। अब इस वाले डिजिट को सॉल्व कर लीजिए, पांच कितने आ गए, तीन साठ, क्या बोलते हैं? अच्छा आप पहले वो कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बहत्तर एक सौ, सर इस कहानी को, इस इक्वेशन को सॉल्व किया तो आया थ्री पॉइंट फोर वन। अब थ्री पॉइंट फोर वन इसमें ऐड कर देंगे एट पॉइंट, और सर मल्टीप्लाई अगर सौ से करते हैं, नहीं नहीं नहीं, ये परसेंटेज रहता है, सीधा नहीं रहता। तो सर यहां बस आपने परसेंटेज लगाना है, तो आपका आंसर आ गया एट पॉइंट फोर वन परसेंटेज। ये होता है हमारा आईआरआर। कितने बड़े से बड़ा सवाल हो, अगर आपको बेसिक पता चल गया ना तो कोई भी कर सकते हो। बस हो सकता है एक मशीन हो, दो मशीन हो, तीन मशीनरी हो। एट पॉइंट फोर वन सभी बच्चों ने लगभग लगभग सही जवाब दे दिया। तो आईआरआर के अंदर क्या है कॉन्सेप्ट सर, आपको इसमें ध्यान रखना है सर, एक लोअर रेट और एक हायर रेट। जो भी एग्जामिनर देता है पहले उससे वैल्यू को निकालिए, एनपीवी को निकालिए।
जैसे ही आपने एनपीवी को निकाला, अब आपको डिसाइड करना है रेट को आपने बढ़ाना है या रेट को आपने घटाना है। अगर रेट को बढ़ाना पड़ा आपको तो हमारे उससे क्या होगा सर, माइनस में जाते जाएँगे, और घटाने पे क्या जाएँगे हम, प्लस पे चले जाएँगे। तो आज का जो हमारा ये सेशन था, इस सवाल के अंदर, सेम सवाल के अंदर आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है एनपीवी, तो सर एनपीवी ये रहा। सेम सवाल में एग्जामिनर पूछ सकता है पे बैक पीरियड, तो निकाला जा सकता है यहाँ पे पे बैक पीरियड क्योंकि एनुअल इनफ्लो था। सेम सवाल में आपसे पूछा जा सकता है आईआरआर, तो बड़े आसानी से आईआरआर भी निकाला जा सकता है। इसका मतलब सर एक ही क्वेश्चन में सारा पॉइंट पूछ लेगा, और अगर आपका डेटा तैयार हो गया ना तो फटाफट फॉर्मूला सिर्फ, और ये पूरे पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आता है। तो हम इसको दो क्लास में कवर करेंगे। आज की क्लास में हमने क्या कवर कर लिया सर, अब बस छोटा सा पोर्शन रह गया है। एक हमें करना है एआरआर, वो सिर्फ एक फॉर्मेलिटी बेस है, और एक करना है हमें पीआई इंडेक्स, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स। उसके बाद थोड़ा टाइम जो हम लेंगे सर, किसमें लेंगे, वो केस वाला पॉइंट था ना, इसके लिए मैं अलग से क्वेश्चन आसान से और थोड़े मुश्किल भी छांट के ले आऊँगा, जिससे कि ये केस वाले क्वेश्चन हम कर पाए, केस वाले या फिर आपके ओल्ड और न्यू। तो अगली क्लास के अंदर, यानी मैं संडे से पहले पहले, अगली क्लास है आपकी फ्राइडे, संडे तक किसी भी कीमत पे ये चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। और एक और चैप्टर कौन सा रिवाइज करना है, सभी बच्चे जो एप्लीकेशन पे मैक्सिमम जो बच्चे बोलेंगे वो रिवाइज करवा देंगे। देखो लीवरेज सबने कर रखा है, रिवाइज का कोई बेनिफिट नहीं है, डिविडेंड में रिवाइज का कोई मतलब नहीं बनता। आपका मेन रहता है यहाँ पे एक सर थोड़ा सा टफेस्ट पड़ जाता है आपका थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर या वैल्यू ऑफ फर्म, वो रिवाइज कर लेंगे एक, और फिर क्या रिवाइज करेंगे देखते हैं, फिर जितना रिवाइज करना है कर लेंगे। और मैं बहुत कल आप सभी बच्चों को फॉर्मूले का चार्ट भी दे दूँगा ताकि आप कर पाओ उसको अच्छे से प्रैक्टिस। तो यहाँ पे कितने फॉर्मूले हुए, हर जगह एक ही फॉर्मूला मैं कल आपको दे दूँगा। सर डाउट है सर, क्या डाउट है बताइए। देखिए मैं अभी इस कॉन्सेप्ट की बात कर रहा हूं, आपके टेन ईयर में बहुत सवाल आपने किए होंगे, वो पहले किए हैं, उसके डाउट एग्री करता हूं, उस डाउट का समाधान मैं अपने अलग तरीके से लूँगा। सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल में डाउट है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का डाउट के लिए बहुत बच्चे कह रहे हैं डाउट है, मैंने कल भी सेशन लिया था कि दो बजे। कॉस्ट ऑफ कैपिटल के डाउट के लिए आपको टाइम दिया जाता है सुबह आठ बजे। आठ बजे आपके जितने डाउट है सभी कॉल करके पूछ लीजिए आप। कॉस्ट ऑफ कैपिटल के आठ बजे डाउट। यस नहीं नहीं मैं समझ गया, मैंने कहा ना मैं अपने हिसाब से कराऊं। अभी तक देखो ये चैप्टर सभी बच्चे कह रहे थे सर बड़ा टफ है, ये है वो है। अब मैं थोड़ा सा सिस्टमेटिक लेके चल रहा हूं तो लगेगा सर इस चैप्टर में इतना ज्यादा कुछ नहीं है जितना कि सोचा जा रहा था। तो बड़ा आसान सा चैप्टर है, बस हम इसको एक सिस्टमेटिक तरीके से ले लें फिर आपका समझ में आ जाएगा। ठीक है, नहीं ये कट चुका है, मर्जी है सर, सीएफ शो करना है या नहीं करना आपकी मर्जी टोटल। सर परसेंटेज कब इंक्रीज होगा? अगर आपका परसेंटेज इंक्रीज की बात कर रहे हो तो सर अगर आपका पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू मान लो, तो आपका पहले ही आ गया पॉजिटिव वैल्यू, तो आपको नेगेटिव चाहिए होगा तो परसेंटेज बढ़ा देना।